हेलो इन्वेस्टर्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल Share Market में। तो आज आप बात करेंगे FCS software की। तो आप यहाँ पर देखिए कि करंट प्राइस है 316 करोड़ की मार्केट कैप है। करंट प्राइस की बात करें तो वन रुपी एट्टी फाइव पैसे का है, बुक वैल्यू 1.75 है। तो ये काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव साइन है कि जो आपका करंट प्राइस और बुक वैल्यू है वो लगभग लगभग इक्वल ही चले हुए हैं। Then बात यहाँ पर करेंगे 52 वीक लो कंपनी ने बनाया था 0.35 पैसे का और हाई बनाया दो रुपये इकहत्तर पैसे का। तो कंपनी ने आपको पिछले कुछ टाइम में जो आप बोल सकते हैं कि हाई बना के दिया है वो काफ़ी ज़्यादा बना के दिया है, तो रिटर्न काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। डिविडेंड यील्ड कंपनी की जीरो किया है क्योंकि कंपनी का बिजनेस इतना ज़्यादा अच्छा नहीं चल रहा है। Then F C face value की बात करें तो वन की है, स्टॉक ऑलरेडी काफ़ी बार स्प्लिट हो चुका है। रिटर्न ऑन इक्विटी माइनस में है, अगेन ये पॉजिटिव में होना चाहिए और फिफ्टीन सिक्सटीन से अबव होनी चाहिए। और रिटर्न का ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें तो वन पॉइंट थर्टीन, तो ये भी फिफ्टीन सिक्सटीन के पास होनी चाहिए। तो इसके अकॉर्डिंग देखें तो स्टॉक फंडामेंटली इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है। अब उसके पीछे रीज़न क्या है, पेनी स्टॉक है तो पेनी स्टॉक में आप ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस भी नहीं कर सकते, क्योंकि ये पेनी स्टॉक इन्हीं वजह से नहीं कहा जाता है क्योंकि ये फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग नहीं होते। इनमें तो ये होता है कि अगर आपने दस पेनी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट की है तो ये सोच के चलिए कि जो सात पेनी स्टॉक हैं वो आपको नेगेटिव रिटर्न ही देंगे, उसमें से चांसेस है कि तीन जो रिटर्न देंगे वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिटर्न दे सकते हैं। इसीलिए ये आ, कभी भी अगर पेनी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करनी है तो रिस्क मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग ही कीजिए, जितना आप रिस्क ले सकते हैं वहीं पर आप इन्वेस्टमेंट कीजिए। और अपनी जो पोर्टफोलियो की बड़ी इन्वेस्टमेंट है वो फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग जो शेयर्स हैं उनमें कीजिए कीजिए जैसे कि Infosys, Wipro, Reliance, H D F C, Asian Paints, और कुछ अपने स्टार्टअप में इन्वेस्ट कीजिए ताकि आपका जो पोर्टफोलियो है वो डिवर्सिफाइड हो और अगर इनकेस मार्केट में गिरावट हो तो आपको भारी नुकसान ना देखना पड़े। तो इसीलिए हम यहाँ पर आपसे कॉन्स के बारे में बात नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पर कॉन्स काफ़ी ज़्यादा हैं। और अभी हम अगर स्टॉक की बात करें, देखिए वन रुपी एटी फाइव के ऊपर ट्रेड कर रहा है, पिछले पाँच दिन में पंद्रह परसेंट के नेगेटिव रिटर्न दिए हैं। वन मंथ की बात करें तो सेवन परसेंट के नेगेटिव रिटर्न है। सिक्स मंथ की बात करें तो one hundred thirty one percent के पॉजिटिव रिटर्न है। अब यहाँ पर निकालते हैं हम इनका मैक्स चार्ट। तो देखिए कंपनी 2020 तक 2012 से लेके एक कंसोलिडेट पीरियड में थी, अभी स्टॉक ने वापस से जंप लगाने शुरू किए हैं। तो ये एक पॉजिटिव साइन है कि कंपनी अब वापस से अपने आप को स्टैब्लिश करने की कोशिश कर रही है, एफर्ट ले रही है, हर चीज़ कंपनी के पॉजिटिव वे में निकाल रही है, लेकिन अभी भी ये स्टॉक बहुत ज़्यादा रिस्की है। तो अगर आप ऐसे स्टॉक में आप इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच रहे हैं तो अपनी इन्वेस्टमेंट को मिनिमम रखिएगा ताकि अगर इस स्टॉक में और ज़्यादा गिरावट हो तो आपको भारी नुकसान ना देखना पड़े। लेकिन यहाँ पर अगर ये स्टॉक ऊपर जाता है तो आपको अच्छे रिटर्न भी दे सकता है। तो इन्वेस्टमेंट अगर करने के बारे में सोच रहे हैं तो कीजिए, लेकिन अपनी इन्वेस्टमेंट को मिनिमम रखिएगा। क्वार्टर टू क्वार्टर इनके जो रिजल्ट आएंगे उनके ऊपर ज़रूर नज़र रखिएगा ताकि अगर रिजल्ट अच्छे आते हैं, कंपनी ग्रो कर रही है, तो डेफिनेटली अपनी जो होल्डिंग है उसे इंक्रीज़ कर सकते हैं। बाकी इस स्टॉक में कुछ पेनी स्टॉक है, यहाँ पर आप रिस्क ले सकते हैं, रिस्क के अकॉर्डिंग ये स्टॉक काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। बाकी आपको क्या लगता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको कोई एडवाइस चाहिए तब भी आप कमेंट कर सकते हैं, हमारी कोशिश होगी कि आपको जेन्युइन एडवाइस दे सके। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।